Welcome dear student, स्वागत है आप सबका Biology Classes में। डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो B.Ed M.Ed का जो entrance exam का जो फॉर्म भरे जाते हैं या उनका entrance exam जो लगते हैं वो इस साल नहीं लगेंगे। यानी कि इस बार क्या हुआ है कि जो कॉलेज हैं जो B.Ed M.Ed एक साथ कोर्स करवाती हैं वो डायरेक्ट एडमिशन लेंगी अपने सीट के अकॉर्डिंग, राइट है। यानी कि इस बार entrance exam नहीं लगेगा। इसमें क्या होता है कि M.Ed के लिए भी यहाँ पर दिया गया है कि उनका भी entrance exam नहीं लगेगा, आप डायरेक्ट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। तो हमारे पास में दो प्रकार के कोर्स हैं, यानी कि वे स्टूडेंट जिन्होंने B.Sc कर रखी है, ठीक है, और B.Ed कर रखी है, वो स्टूडेंट M.Ed करने के लिए, ठीक है, डायरेक्ट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं M.Ed की कॉलेज में। ये जो कोर्स है वो दो साल का होगा और इसकी जो फीस निर्धारित की गई है वो बाईस हज़ार चार सौ रुपये निर्धारित की गई है एक साल के लिए, ठीक है। जबकि दूसरा जो कोर्स है वो उन स्टूडेंट्स के लिए है, वो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने B.Sc कर रखी है, M.Sc कर रखी है, यानी कि यूजी और पीजी दोनों कोर्स कर रखे हैं, लेकिन बैचलर डिग्री जो है एजुकेशन की उन्होंने नहीं की हुई है, यानी कि B.Ed उन्होंने नहीं की हुई है। तो ऐसे स्टूडेंट B.Ed प्लस में M.Ed यानी कि हायर जो मास्टर एजुकेशन है वो वाला दोनों का एक साथ कोर्स कर सकते हैं। इसे बोलते हैं इंटीग्रेटेड कोर्स, इंटीग्रेटेड कोर्स, ठीक है। ये तीन साल का होता है। अब इसके लिए जो है वो हर साल entrance exam लगते थे, लेकिन इस बार जो है वो नहीं लगेंगे। सो इस बार कॉलेज जो है वो डायरेक्ट एडमिशन देंगी स्टूडेंट्स को, यानी कि स्टूडेंट्स जो हैं जिनको ये B.Ed और M.Ed का कोर्स करना होगा वो डायरेक्ट इस कॉलेज में जाए और अपना एडमिशन जो है वो लेवें, ठीक है। इसमें जो फीस है वो एज इट इज़ रहेगी, यानी कि गवर्नमेंट ने जो डिसाइड किया हुआ था पहले वही रहेगा, रूल रेगुलेशंस वही रहेंगे, University सेम रहेंगी, यानी कि जिस ज़िले में जो University लगती है उसी के ही अंडर आपका जो है पेपर, एग्ज़ाम और रिजल्ट डिक्लेयर होगा। तो यहाँ पर हम पहले समझ लेते हैं कि आवेदन की तिथि जो है वो कब से स्टार्ट है। आवेदन की तिथि यानी कि कॉलेज में आप डायरेक्ट जा करके एडमिशन कब और कब के बीच में ले सकते हो। तो दस सितंबर की बात है, दस सितंबर से और बीस सितंबर तक आप कॉलेज में डायरेक्ट जा करके एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। प्रत्येक कॉलेज में आपको पचास सीट जो है वो मिलेंगी M.Ed और B.Ed M.Ed के कोर्स के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर जो B.Ed M.Ed है उसकी यहाँ पर सत्ताईस हज़ार रुपये फीस रहेगी तीन साल के लिए, ठीक है। इसमें क्वालिफिकेशन जो है वो दी हुई है, जनरल की पचपन percent, S C, S T, O B C और एम बी सी की फिफ्टी परसेंट, यानी पचास परसेंट स्टूडेंट जो है जो ग्रेजुएशन किए हुए हैं, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन है वो भी आता है, तो वो स्टूडेंट्स B.Ed M.Ed कर सकता है। यदि आपको केवल M.Ed करनी है, आपकी अगर B.Ed ऑलरेडी हो चुकी है तो आपको बाईस हज़ार चार सौ रुपये देने होंगे पर साल के, ठीक है, पर ईयर के, ओके। तो यहाँ पर क्वालिफिकेशन हो चुका है और फीस जो है वो हो चुकी है। अब B.Ed M.Ed के जो कॉलेजेस हैं ना उसको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। देखिए अब यहाँ पर हम जो B.Ed M.Ed के जो कॉलेजेस हैं उनको यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो टोटल यहाँ पर B.Ed M.Ed की पाँच कॉलेजेस हैं पूरे राजस्थान के अंदर, ठीक है, जिसमें से पहली जो कॉलेज है वो है उदयपुर के अंदर, ठीक है।
दूसरी है सीकर के अंदर, तीसरी है करौली के अंदर, ठीक, और चौथी और पांचवी दो कॉलेज जो हैं वो है जयपुर के अंदर। अब जयपुर के अंदर एक कॉलेज तो है गर्ल्स कॉलेज, ठीक है, केवल लड़कियों के लिए, और एक है गर्ल्स और बॉयज़ यानी को एजुकेशन वाली कॉलेज। यहाँ पर सुरेश ज्ञान विहार के नाम से कॉलेज है, ठीक है। करौली में जो कॉलेज है वो सौरभ टीटी कॉलेज के नाम से है, सौरभ टीटी कॉलेज खेड़ा, ठीक है, हिंडौन सिटी करौली में। बाकी सीकर में है और एक उदयपुर में है, उदयपुर में डबोक के नाम से कॉलेज है। तो ये पांच कॉलेज जो है वो B.Ed M.Ed का कोर्स करवाती हैं, ठीक है। पांचों के कॉलेजों में जो प्रोसेस है एग्ज़ाम वगैरह की, वो सबकी अलग-अलग प्रोसेस होती है।
डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लेके जाने पड़ेंगे आपको, देखिए टेंथ की मार्कशीट रहेगी, ट्वेल्थ की मार्कशीट रहेगी, इसके अलावा BSc part third year की मार्कशीट रहेगी, यानी कि यूजी पार्ट थर्ड ईयर की जो मार्कशीट है वो रहेगी। साथ ही अगर आप बीएससी में देखोगे तो बीएससी में यहाँ पर आपको फर्स्ट ईयर की, सेकंड ईयर की और थर्ड ईयर की तीनों ही मार्कशीट लेके जानी पड़ेंगी। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के आपको दो दो जो फोटोकॉपी है वो लेके जाने पड़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा पीजी का जो फर्स्ट ईयर है उसकी मार्कशीट, पीजी सेकंड ईयर की मार्कशीट, और ये जो मार्कशीट है पीजी की, ये आपको यहाँ पर सेकंड ईयर की तो स्पेशली आपको ओरिजिनल ही लेके जानी पड़ेंगी। और मैं तो कहता हूँ कि सभी डॉक्यूमेंट्स आप ओरिजिनल लेके जाओ। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो आपका मूल रहेगा, कास्ट सर्टिफिकेट रहेगी, छः महीने पुरानी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो आपका जो फ़ोटो है वो कम से कम आपका आठ फ़ोटो होना चाहिए। इसके अलावा आपके जो आधार कार्ड है वो होना ज़रूरी है। ये सभी डॉक्यूमेंट्स जो है ना आपको डबल सेट में लेकर के जाने हैं, साथ ही कुछ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी आपको लेके जाने हैं।
ठीक है, तो यदि आपको एडमिशन लेना हो तो आप इन कॉलेज में जाकर के डायरेक्ट संपर्क कर सकते हो, ठीक है। लास्ट डेट बीस तारीख है।